नमस्कार चात्रों मैं डॉक्टर राशी सुख्ल डिपार्ट्मेंट आफ जोग्रोफी बीएसर गोवर्मेंट राट्स कालिश से हैं मखातिव हूं बीए सिकेंड यर ओनर्स के चात्रों से जिन्होंने कल्च्रल जोग्रोफी का पीपर आप्ट किया हुआ है चात्रों आज हम स्कूर चर्चा कर रहे हैं कैं डूमेस्टिकीशन ऑफ एनिरंड पस्व jestem के पाल्त नो करन पर में हमने ने हैँ अपने सेक्शन सी स 600 के असे पार्ट में जो चीजे हैंं उन में से पौधह के पाल्ट करन पर बात सजह की थी पास्व का पाल्ट करण पौधों के पालन से भिन परिस्तितियों में हुआ है कि आधिमानों हजारों और सों से पस्वों का सिकार करता रहा परन्तु पस्वों की अधिक संख्या उनकी उग्रता आधिके कारणों से उसने उनके पालन की और उतना ध्यान के इंद्रित नहीं किया विद्वानों का मत है कि पस्टिमी एसिया जैसे सुस्क प्रदेशों में भेड, बक्री, घोड़ा, कुत्ता तथा दक्षणी और दक्षणी पूर्वी एसियाई भागों में गाय, बैल, भैंस, कुत्ता या बिविन्य प्रकार की चिडियों आदि को पालतू बनाया गया क्रसी एवन सामानों की ढूलाई में इनका प्रियोग सफल रहा होगा, साथी साथ इन पुस्मों से प्राप्त दूद, मांस, चमड़ा, आधी विभिन्य कारियों में उप्योगी होने के कारण यह पस्टि पसुपालन का आधार बनी कारल सावर का मत है कि सिकारियों दौरा पसुपालन प्रारम नहीं किया गया वरन यह कारी सरुप्रथम क्रसक वर्ग या चरवाहा वर्ग दौरा प्रारम हुआ क्रसक वर्ग इनका उप्योग क्रशी भारवाहन के कारे में करता रहा और चरवाहे पस्वों का जुन्ड लेकर घास के मैदानों में गूमते रहें कृसकों ने उन्हीं पस्वों को पालतू बनाया जिनका उप्योग वह कृसी के लिए अपने आपने सहयोगी मानते थे जी इचाइल्ड ने कुट्टे को प्रथम पालतू पस्व माना है इनका मत है कि ये सभी प्रकार के लोगों में अपनी उप्योगिता प्रमानित करता रहा है फल्सुरूप, सिकारियों, चरवाहों एवं क्रस्कों के लिए ये एक अत्यंत उप्योगी वह विश्वसनिये पस्व के रूप में पाला गया हजी वेल्स और डेरिल फोल्ड का मत है कि पुरा पाशान कालीन मानों ने जंगलों में घुमते हुए विभिन वन्य पस्वों के सुभाव का निरिक्छन किया क्योंकि वे घुड़े का मांस खाते थे इसलिए वो सरप्रथम घुड़े को पालतु बनाने में सफल हुए परंद ये विचार सभी विद्वानों के द्वारा सुविक्रत नहीं है घुड़े का पालतु करण सरप्रथम काकेकस छेत्र में किया गया सामानत है जिस परिवेश में जो पस्व उपलब थे उनका ही पालन वहां के मानों समदाओ द्वारा तारम हुआ होगा मिस्व में जो छेत्र पौध पालन की द्रिष्ट से अग्रणी थे उनहीं छेत्रों में पस्व पालन का कारी भी हुआ इस्थाई रूप से रहने वाले मानों समदाओ ही पस्व पालन में अधिक समर्थ थे पस्व के पालन हे तू उप्यूक्त प्राक्रतिक दसाओं का भी विशिष्ट भूमिका यरोल होता है क्योंकि पस्व पौधों की भाति इस्थाई नहीं है वरन स्विक्षा पूर्वक इधर उधर विचरण कर सकता है प्राक्रतिक वातावरन के विभिन तत्तों जलवायू मिट्टी प्राक्रतिक वनस्पति जल स्रोत आधिकी प्रभाव से पस्व कूनत है स्वतंत्र नहीं है पस्वों को सरवाधिक घनिष्ट संबंध प्राक्रतिक वनस्पतियों व जलवाईव उसे प्रभावित करती है के साथ ही रखना होता है न्यू बिगिन का कथन है कि इस्थल पर रहने वाले पस्वों का इस्थान भौतिक तत्तों द्वारा परिभासित नहीं होता किन्तु उनके द्वारा वनस्पति जिस रूप में परिलक्षित होती है उसी से निर्धारित होता है कि छेत्र विशेश में किस प्रकार के पस्वों होंगे वनस्पति एवं पस्व जगत एक दूसरे से नकेवल संबंधित है वरण एक दूसरे पर निर्भर भी है यदि विश्ट्र के सभी जीवधारी नस्ठ हो जाएंगे तो वनस्पति समदाए भी नहीं बचेगा नस्ठ हो जाएगा अधिकांस पस्जगत वात्तावरन के अमसार ही पाए जाते हैं यूरोप और एसिया में कठोर सीत के आकर्मण के पूर्व उश्र भागों में हाथियों की अनेक जातियां पाए जाती थी जो समभुता है आधनिक अफ्रीकी वभारतिय हाथियों की पूर्वज रही होंगी मरस्त्रिय छेत्रों में उंट सघनवनों में अनेक प्रकार के विसाले जीव जन्तु विच्छु मच्छर मक्षियां कीड़े आधी मिलते हैं तो पसु पालन का जो छेत्री वितरण है इस पर बात अगर करें तो विस्टु के विभिन प्रदिश्टों में फैले मेधावी मानों ने ही पसु का पालतु करन किया परवतिय एवं पठारी भागों में भेड, बक्री, घोड़ा, मैदानी भागों में गाय, वैल, भैस, सुवर, कुत्ता, आधी तथा मर्फ्तनी भागों में उंट आधी पसु का पालन किया जै इस प्रेंसर महोदे ने छेत्री आधार पर विभिन पसु के पालतु करन उप पर अपनी बात साजा कि उनके अनुसार इसे निम्नित चार छेत्रों में विभक्त किया जा सकता है पहला दक्षणी एवं पूर्वी एसी आई छेत्र इस छेत्र में गाय, फैल, भैस, कुत्ता, कबूतर, सुवर, मोर, आधी का पालन किया गया मध्य यूरेसियाई छेत्र हिमाले के उत्तर, इस छेत्र में बक्री, भेड, घोड़ा, याक, बेंडियर, उंट, आधी का पालतु करन किया गया पस्चिमी एसिया, भूमत जिसागर इवं उत्तरी पस्चिमी अफ्रीकी छेत्र की बात करें इस छेत्र में सुवर, बक्री, कुत्ता, भेड, उंट, आधी पस्वों का पालन हुआ मध्य अमेरिकी एवं इंडी छेत्र इसमें नई दुनिया के इस छेत्र में लामा, अलपाका, सुवर, मुर्गी आधी का पालन हुआ आपको साजा किये गए पीडियेफ में विश्व के मान चित्र पर पस्वों के घरेलू करण के प्रमुक प्रदेशों को भी वर्गिकत कर दिखाया गया है जिसका आप अभ्यास करें उप्रियुक्त विवरण से इस पस्थ है कि पस्वों का पालन पौध पालन वाले छेत्रों में ही हुआ पौधों एवं पस्वों में गहरा संबंध होने के कारण पौधों के अनुसार ही पस्वों का पालतु करण किया गया क्रस्वी एवं पसुपालन के इस बढ़ते अंतर सम्मन से मानों के अर्थ तंत्र में उलेखनी परिवर्तन भी हुए जनसंख्या की ब्रद्धी के साथ साथ जनसंख्या संकेंद्रन की प्रवत्ति बढ़ी जिससे सरप्रधम हेसिया के दक्षणी पूरी विभाग में जन समुहन हुआ एग्लोमरेशन हुआ पसुपालन की संस्क्रति में व्योसाई करण की प्रवत्ति से क्रांतिकारी परिवर्थनों का सुत्रपात हुआ आज यूरोब उत्री वदक्षणी अमेरिका और आस्ट्रेलिया पसुपालन में अग्रणी हो गए हैं पसुपालन एवं पसु उत्पात की द्रष्ट से इन देशों का वर्चस्व इस्थापित हो गया है अब विकासील देशों में भी व्योसाई करण की इस प्रवत्ति को अपनाया जाने लगा है फलते भारत जैसे विकासील देश भी स्वेत क्रांत की लहर दोडा रहे हैं पसुपालन में प्रशरण, नसल सुधार, विक्सित चारागाह और उत्पादों का दिक्रे आदी उलेखनी सुधार हुए है विस्तु के जिन भागों में यह प्रवत्ति नहीं पनपाई वहां पसुपालन आज भी प्राचीन पद्धति से ही हो रहा है हिमाले के गद्धी, अरब के बद्धू, अफरीका के मसाई एवं कजाकस्तान के कजाक समाज परंपरागत चरवाह समाज हैं इस समाज का आदिम आर्थतंद्र, सामाजिक धाचा, एवं रीत रिवाज, विसिष्ट प्रकार का पाया जाता है जिसमें अब सम्मझनी सरकारों के प्रयास से भी परिवर्तन परिलक्षित होने लगे हैं इन सब के साथ साजा प्रयासों से ही संस्कृतिक स्वरूप में यह जो पस्वों का पालत्युकरन हुआ है इसका प्रभाव क्रशी संस्कृति परिलक्षित होने लग जाता है क्योंकि आदिमानों ने जहां इस्थाई रूप से रह करके अपने लिए पस्वों को सहयोगी बाना वह मुख्य रूप से क्रशी के संदर्व में ही था तो इससे क्रशी संस्कृतिका भी उद्भाव हो जाता है आप इसको परिच्छा परियोगी द्रिश्ट से तयार करें धन्यवादें